कि इश्क में मिला धोका तुम्हारे ही काम आएगा वफाएं कितनी भी कर लो बेवपाई में नाम आएगा वफाएं कितनी भी कर लो बेवफाई में हिनाम आएगा इश्क करने वालो कुछ राधा कृष्ण से पैगाम लो जहां जब भी राधा पुकारेगी तो घंशाम ही आएगा और मेरा तहा हर अलपास तुम्हारा दिल चू जाएगा चाहें घूम लो जहां सारा मगर घर में ही आराम आएगा अरे वक्त रहते समझ लो एहमियत माबाप की क्योंकि इनका ना हो ना किसी दिन तुम्हे बहुत रुलाएगा तो शुक्रिया और मेरी एक छोटी सी कभीता या कहानी समझ लीजिए यह लड़कियों की तरफ से है एक लड़की क्या फील कर रही है वो लिखा है मैंने तो उसमें कभी मेरी गली में तुम्हारा आना हुआ है कभी मेरी गली में तुम्हारा आना हुआ है मुझे देखकर छुपकर तुम्हारा मुस्कुराना हुआ है आओ ना कभी मुलाकात करते हैं चांदतारों की मौझूदगी में यूँ तो एहसास बहुत से महसूस करे होंगे तुम्हें कभी तुम्हारी पीट पर किसी का उंगली फिराना हुआ है बताओ ना कभी मेरी गली में तुम्हारा आना हुआ है मुझे देखकर छुपकर तुम्हारा मुस्कुराना हुआ है यूँ जो बैट जाते हो कभी गुमसुम अकेले में कभी किसी का विन्बजा मनाना हुआ है बताओ ना कभी मेरी गली में तुम्हारा आना हुआ है और वो जो सुभा उठकर मैं जब सबसे पहले नाती हूँ वो जब हर सुभा मैं छट पे बाल सुखाती हूँ क्या कभी उन भीगी जूफों की बूंदों का तुम पर गिरना हुआ है क्या कभी गल्ती से ही सही हमारा मिलना हुआ है वो तुम्हारी दिन भर की बातों का किसी को सुनाना हुआ है अरे बताओ ना कभी मेरी गली में तुम्हारा आना हुआ है कि एक आखरी निये यादो के उपर है कि यादो से मेरा कैसा रिखता है हला कि इस को इन आता नहीं अभी तक है तो यह वाला कि मैंने यादों के ऊपर लिखा है हो जाएगा वक्त सब को करना चिखा देता है मेरे हर जर्रे में छुपी है तू मेरे हर जहन में, मेरे हर जर्रे में छुपी है तू तिरही जिक्र करना अब मेरा काम हो गया है अब जाता नहीं मैं महखिलों में यादों को तिरी ले कर अब जाता नहीं महखिलों में मैं यादों को तिरी ले कर क्योंकि तिरी यादों से मुलाकात करना अवाम हो गया है दस तक देती है हर रोज मेरी क्योखट पर आकर यादे तिरी सुंसान राहों पर तिरी यादों का चलना अब सरयाम हो गया है मुझे चाहती तुझ से कभी ये तो याद भी नहीं मुझे चाहत थी तुछ से कभी ये तो याद भी नहीं तिरी यादों से ही इसकदर मुझे प्यार हो गया है और ये आकरी लाइन है कि और तुछ से बहतर तो तिरी यादों ने चाहा मुझे और तुझ से बहतर तो तिरी यादों ने चाहा मुझे अफसोस कि मुझे अब इस बात का हैसास हो रहा है शुक्रिया